आप सभी साधकों का स्वागत है। मैं Arvind Saxena बोल रहा हूँ। Sadhana जगत के रहस्यों तथा तथ्यों को जानने के लिए इस चैनल के प्रत्येक वीडियो को देखें और इसमें दी गई हुई प्रत्येक प्लेलिस्ट को भी देखें। ये जो वीडियोज़ हैं ये बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियोज़ हैं और इस अवसर को ना गंवाएं, पूरे पूरे वीडियोज़ देखने का प्रयास करें, क्योंकि इस प्रकार की जो जानकारियाँ साधनात्मक बहुत ही कम अवेलेबल होती हैं, सारी की सारी एक जगह में। ये इस चैनल की विशेषता भी है। और जो भी जानकारियाँ मैं यहाँ देने का प्रयास कर रहा हूँ वो प्रामाणिक जानकारियाँ देने का प्रयास कर रहा हूँ। लेकिन इसमें से बहुत सारी ऐसी जानकारियाँ थीं जो कि मैं अपने अनुभव वगैरह बहुत कम बताना मैंने उसमें प्रारंभ में किया इसे, लेकिन बहुत मेरे काफ़ी लोगों ने मुझसे कहा भी कि ये जो है कुछ आपके अनुभव भी होने चाहिए। हालांकि अनुभवों के बारे में मेरे मेरे क्या विचार हैं इसके बारे में एक मैंने वीडियो दो सौ सतासी नंबर का बनाया हुआ है, अनुभव प्रकट गुप्त स्वयं के दूसरों के खतरे, यानी अपने अनुभव भी जो साधनात्मक होते हैं और दूसरों को बताने से, वो ओपन करने से वो होते हैं, सा, साधनाएं जो होती हैं वो रुक जाती हैं। और कई बार तो पूरी पूरी इस तरह से रुक जाती हैं कि वो वर्षों तक फिर प्रारंभ भी नहीं हो पाती हैं, मानी बड़े बड़े विघ्न आ जाते हैं साधनाओं में। इसलिए जितने भी उच्च कोटि के साधक होते हैं वो विशेष रूप से एकांत में रहना पसंद करते हैं। अभी कुछ चर्चा यहाँ एकांत की और भी करूँगा आप, आपसे। लेकिन <clears throat> जब मेरा ये मैंने दो सौ तिरानवे नंबर में एक वीडियो बनाया, Divya Lila Anubhav भाग एक, ममतामयी दिव्य माँ, अफेक्शनेट डिवाइन मदर। उसके बाद फिर मैंने दो सौ छियानवे नंबर का वीडियो बनाया, Divya Lila Anubhav भाग दो, दिव्य माँ की उपस्थिति, प्रेजेंस ऑफ डिवाइन मदर। इसमें मैंने दूसरे वाले वीडियो में जो मुझे एक दिव्य माँ की उपस्थिति किस प्रकार से पता चली, जो प्रकट रूप से पता चली, यानी घटना के रूप में पता चली, वो मैंने उसका वर्णन किया। साधनाओं में तो जब Sadhana कोई भी होगी तो उनमें बहुत सारे सूक्ष्म अनुभव तो होते ही हैं। मैंने दो सौ तिरानवे वाले वीडियो में अपने अनुभव में ये बताया था कि करीब जो चौबीस पच्चीस वर्ष का जब तक था मैं, तब तब तक मैं Sadhana की काफ़ी उच्चावस्था प्राप्त कर चुका था। वो वर्णन मैंने उसमें किया, वो उसमें जो मेरे ध्यान के अनुभव हैं वो मैंने उसमें बताया, क्योंकि प्रारंभ में जो मैंने अपना जो आध्यात्मिक यात्रा का जो मेरी बिगनिंग हुई, प्रारंभ हुआ, वो ध्यान की ध्यान से हुआ। बाद में फिर मुझे जब ऊंची स्थिति मेरी आई तब भी मुझे लगने लग गया कि कुछ कमियां इसमें भी हैं और उनको जानने के लिए मैं क्या करूं। तो फिर स्वतः प्रेरणा से मैंने जो है फिर शास्त्रों का अध्ययन प्रारंभ किया, जिसमें कि मैंने वेदों की संहिताओं और वेदों के अन्य ग्रंथों को स्टडी किया, तंत्र ग्रंथों को स्टडी किया और साधनाओं को स्टडी किया। उसमें तो कई सारी साधनाएं करी भी। तो करते करते जो है मुझे बात समझ में आ गई कि क्यों जो है केवल ध्यान के ऊपर डिपेंडेंस, सिंगल केवल ध्यान के ऊपर डिपेंडेंस नहीं रखी जा सकती।
और कई प्रकार की साधनाएँ करनी पड़ेंगी, क्योंकि जो जो ध्यान की जो स्टेज होती है, वो अगर जो पतंजलि योग दर्शन से भी माने तो यम नियम का पालन पहले करना होता है, उसके बाद में फिर कई एडवांस स्टेज को और क्रॉस करके तब जाके ध्यान की में जाना पड़ता है। कोई प्रारंभिक साधना साधक जो है सीधे ध्यान करेगा तो उसमें दिक्कतें आती हैं, क्योंकि बहुत सारे यम नियम के पालन वो नहीं कर पाता है और बहुत सारे दोष जो बैकग्राउंड में चल रहे होते हैं <clears throat> जो कि परेशान करते हैं, जैसे श्राप है, पाप है, दोष है, बहुत सारे दोष हो सकते हैं, चाहे इतर योनियों के दोष हों, चाहे कर्म दोष हों, ये बहुत सारे दोष हो सकते हैं, उनकी मैंने बहुत सारे वीडियोस बनाए भी हैं। तो वो सारे दोष भी चल रहे होते हैं, तो वो ध्यान जब होती है तो ध्यान साधना में वो विघ्न भी डालते हैं। और जब हम वेदों के मंत्रों का यूज़ करेंगे, तंत्रों के मंत्रों का यूज़ करेंगे, तो वो दोष समाप्त होने लग जाते हैं। तो ध्यान जो होता है उसकी गति वैसे ही बढ़ जाती है और एडवांस में आते आते थोड़ा और आगे बढ़ने में स्वतः ध्यान की विधि भी, स्वतः स्वतः ध्यान की होने भी लग जाता है। ये ध्यान को कोई एक विधि के रूप में देख लेना ये बात ठीक नहीं है, क्योंकि ये मैंने अपने अनुभव से भी पाया है कि जो है ध्यान जो भी होता है वो जब हम सारे सारे के सारे अपने जो पाप दोषों को समाप्त करते चले जाते हैं तो स्वतः ध्यान की स्थिति आती है। जैसे एग्जाम्पल में बता रहा हूँ कि जैसे कोई साधना करके उठने के बाद में खास विशेष रूप से जो है वो जो जो साधना समाप्त होने के बाद करीब आधा घंटे का जो समय होता है वो बहुत ही बढ़िया समय होता है, उसमें अपने आप में भी ध्यान लगते हैं। जैसे कि मान लीजिए कि जो थर्ड आई हो गए, यानी तृतीय नेत्र जो का स्थान होगा, जो उस स्थान के ऊपर में एक जैसे दबाव सा आएगा, दबाव होने के बाद में जैसे लगेगा कोई चीज़ खुल गई, पर्दा हट गया, और बहुत सारे दृश्य भी दिखेंगे, चीज़ें भी समझ में आएंगी। वो चर्चा इस वीडियो का विषय नहीं है। तो वो अपने आप में जैसे कहना चाहिए अंदर का एक एक आगे की जो यात्रा है या आगे की जो चीज़ें हैं बहुत सारी उसमें से भी पता चल जाती हैं। इस तरह से वो प्रक्रिया धीमे धीमे अपने आप में बढ़ने लग जाती है। यदि साधनाएं ठीक से हो रही हो, जीवन ठीक से बीत रहा है, साधनाएं हो रही हो, गलती कुछ ना हो रही हो, यानी कि जो यम नियम के पालन हो रहे हो, सत्य सदाचार के मार्ग में चल रहा हो, खान पान का ध्यान रख रहा हो, सब चीज़ें ठीक से हो रही हो, तो इस तब स्थिति आती है। नहीं तो फिर वो ये स्थिति नहीं आएगी। फिर वहीं पे जैसे सांप सीढ़ी का खेल शुरू हो जाएगा, ऊपर जाएंगे फिर नीचे गिर जाएंगे, फिर ऊपर जाएंगे फिर नीचे गिर जाएंगे, वो स्वतः ध्यान की स्थिति तो नहीं नहीं आएगी। और केवल ध्यान के ऊपर में मैंने जो कि इतने जो आप वीडियो देखिएगा दो सौ तिरानवे नंबर का, उसको करने के बाद में मेरी एक जो स्थिति थी उसके बाद में मैंने फिर शास्त्रों के अध्ययन किए, तो ये मेरा जो जजमेंट रहा बहुत ही बढ़िया रहा, बहुत ही फलदायक रहा। और उसमें मैंने बहुत सारी चीज़ें सीखी भी और फिर उनको इंटीग्रेट करने का प्रयास भी किया। वही सारी जानकारियाँ जो भी कुछ है मैं चीज़ें मैं आप लोगों के सामने वीडियोज़ के माध्यम से इस चैनल में डाल रहा हूँ और वो बड़ी इंपॉर्टेंट जानकारियाँ हैं और वो उन वीडियोज़ को पूरा पूरा देखने का प्रयास करें। तो अब इस बैकग्राउंड को अगर ये करते हुए जब दो सौ छियानवे नंबर वीडियो मैंने बताया Divya Lila Anubhav भाग दो में कि मुझे दिव्य माता का एक प्रकटीकरण जैसे लगा, उनका आभास हुआ कि उन्होंने किस प्रकार से मेरी मेरी मदद करती है करी और कैसे उनकी प्रेजेंस फिजिकली मैंने महसूस करी।
तो ये सब बातें तो साधना में जो भी हुई, और भी मेरे अनुभव बहुत सारे हैं, कभी आगे मैं वीडियो में बनाने का प्रयास करूँगा, लेकिन मैं इस जो वीडियोस ये अनुभव के भी हैं, ये इनके जो दिव्य लीला अनुभव वाली प्लेलिस्ट में आप देखिएगा, उसमें मेरे आपको अनुभव मिलेंगे। लेकिन मैंने उसमें ये प्रयास किया है कि वो ऐसे अनुभव जो कि साधनात्मक दृष्टि से कुछ एक्सप्लेनेशन दे पाएँ, वो बताने का प्रयास करूँगा मैं इस सीरीज़ में, जिससे कि वो जैसे मुझे कुछ अनुभव हुआ तो वो उसको मैंने कैसे टैकल किया, उसको कैसे मैंने समझा कि किस प्रकार से ये हमारी मदद करेगा, उसमें से मैंने क्या निष्कर्ष निकाले, ये बताने का एक प्रयास करूँगा। तो एक अप्लाइड पार्ट होगा। बाकी मेरा जो मेरा अपना मेरा मानना यह है कि अनुभवों से ज़्यादा जो है दूसरों के उसको स्वयं के अनुभव को ज़्यादा इम्पोर्टेंस देनी चाहिए। जो भी है साधना जब तक खुद नहीं करी जाएगी, किसी के भी कितने भी बड़े बड़े अनुभव सुन लो, कोई भी उससे लाभ नहीं होता। ये बातें मैंने वीडियो नंबर दो सौ सतासी में बताई हुई हैं। तो इस बात को भी ध्यान में रखना है। और फिर मेरे जो अनुभव उनसे जो भी कुछ जानकारी निकालने की अगर कोई प्रयास हो तो करना चाहिए साधकों के लिए। ये साधकों ऊपर निर्भर करता है, मैं उन पर छोड़ता हूँ कि वो क्या ग्रहण करते हैं इसमें से। तो ये पार्ट जो है, ये वीडियो जो है, इसका पार्ट <clears throat> नाम है दिव्य लीला अनुभव भाग तीन, Vishnu GRANTHI Bhedan, Asim Karuna, Ekantvas. अब ये वीडियो नंबर तीन सौ एक है, इसके पहले तीन सौ वीडियो बन चुके हैं। यानी मैं मानता हूँ कि तीन सौ वीडियो तक जो देखते हुए चले आ रहे होंगे, जो सीरियस साधक ही देख रहे होंगे, वो अगर देखते चले आ रहे होंगे तो ये मेरी बात को और आसानी से बात समझेंगे भी। तो मैंने ये जो है इसके लिए अगर आप ये वीडियो दुर्गा सप्तशती वाले सीरीज़ में देखेंगे तो उसमें मैंने एक स्थान पे किसी में बताया भी है कि उसमें जो है तीन चरित्र होते हैं दुर्गा सप्तशती के। उसमें प्रथम चरित्र होता है जो जिसमें कि ब्रह्म ग्रंथि का भेदन होता है, और मध्यम चरित्र होता है उसमें विष्णु ग्रंथि का भेदन होता है, और जो प्रथम चरित्र है उसमें अध्याय नंबर एक है, और मध्यम चरित्र में दो तीन चार अध्याय हैं। फिर उत्तर चरित्र में जो होता है शुंभ निशुंभ जो का जो वध यानी राक्षस है उनका वध का वर्णन है, वो बेसिकली रुद्र ग्रंथि का भेदन है। ये मैं योग की दृष्टि से आपको इस थोड़ा सा वीडियो में चर्चा कर रहा हूँ, क्योंकि जब भी शक्ति का जागरण होगा तो बहुत भारी अवरोध आते हैं। उनमें पहला अवरोध जो होता है, जो ब्रह्म ग्रंथि वाला बताया मैंने, वो होता है कि संसार में जो भी माया है वो उस माया में जो कि माया और उसके माया क्या कि जो नॉन माया यानी महामाया भी समझ लीजिए, वो दोनों की सारी चीज़ें तो दिव्य माँ का ही रूप है। माँ से जो माया से अगर आगे जाना है तो माया जिसने बनाई है विदाउट उनकी परमिशन कोई आगे जा नहीं सकता।
यानी कि दिव्य माँ की साधना तो अनिवार्य है। ये मैंने कई वीडियोज़ में बताया भी, महाशक्ति और साधना महाशक्ति वाले वीडियोज़ में आप देखिएगा तो समझ में बात आएगी कि दिव्य माँ ही सब कुछ है, सारी सारी रचना उन्होंने ही करी हुई है, ए टू जेड सब कुछ वही है, सारे देवी देवता वही हैं, सब कुछ वही है, आदि भी वही है, अंत भी वही है। ये बात मैं इसलिए कॉन्फिडेंस से कह रहा हूँ क्योंकि मैंने पहले भी बताया कि जो मैं ध्यान से आगे एक स्थिति में आके इतनी अच्छी खासी स्थिति में आने के बाद भी उसके आगे नहीं बढ़ रहा था, लेकिन जब मैंने ये सब साधनाएं प्रारंभ करी, विशेष रूप से शक्ति साधनाएं करी, तो उससे जो वो मेरा जो था ब्लॉकेट था वो समाप्त हुआ। तो एक स्थिति मेरी ऐसी आई कि जो वो बैरियर था वो मैंने क्रॉस किया, जिसमें कि जो कहना चाहिए जो माया का जो आवरण होता है उसको समझने की बुद्धि माता ने मुझे दिव्य माँ की कृपा से मुझे आने लग गई वो, और उससे जो है कहना चाहिए कि मुझे उसकी बात समझ में आ गई, मुझे अब यहाँ से मैं आगे चला जाऊँगा, ये मुझे विश्वास हो गया और गया भी आगे। यानी माया ने कभी फिर उसके बाद मुझे मोहित नहीं किया। आगे कभी इसके ऊपर टॉपिक पे भी वीडियो बनाऊंगा कि कैसे कुछ हुआ वहाँ पे, लेकिन मैं इसमें आपको जो ब्रह्म ग्रंथि वाला भेदन होता है, ये वाली क्रिया हुई मेरे साथ में, यानी कि जो माया संसार में सब कुछ है, जीवन में सब कुछ है, कोई ऐसे बाहर से नहीं लगेगा कि हम मैं जो हूँ, या बाहर से कहना चाहिए कि मैं कोई बहुत माया से बहुत ज़्यादा दूर हो गया हूँ, लेकिन आंतरिक रूप से मुझे पता है कि किस प्रकार से वो डिस्टेंस क्रिएट हो गया वो, यानी स्थिति वो बनने लग गई कि कुछ भी मिल जाए वो सब ठीक है, यानी ज़मीन पर भी सो जाऊँ तो भी ठीक है, बढ़िया गद्देदार बिस्तर पर सोऊं तो भी ठीक है, एक रोटी मिल जाए नमक के साथ वो भी ठीक है, और बढ़िया जो है बढ़िया खाना मिल जाए, फाइव स्टार होटल खाना मिल जाए वो भी ठीक है, दोनों में कोई डिफरेंस नहीं। ये बात मैंने अनुभव में मेरे आ गई थी। ये स्थिति तो मेरी क्रॉस मैंने कर ली थी अपनी, कोई चीज़ टेम्प्ट नहीं करती थी, यानी टेम्पटेशन जितनी थी वो धीमे धीमे कम होती चली जा रही थी। कोई भी चीज़ हो वो अच्छा सब लगेगा कि ये अच्छा लगेगा कि माया देखो ये माता ने कितनी जैसे कि विचित्र प्रकार की चीज़ें बनाई और क्या उन्होंने दिमाग लगाया होगा, क्या क्या चीज़ें बनाई उन्होंने, ये सब विचार आने लग गया। यानी कि वो स्थिति जो मेरी आई वो आत्म वाली आई कि मैं उनकी लीला को देख रहा हूँ और उसको मैं इस इस हिसाब से देख रहा हूँ कि उन्होंने कितनी बढ़िया बढ़िया चीज़ें बनाई। जैसे कि अब ये तो ब्रह्म ग्रंथि की बात हुई, तो मैं इसको यहीं पे स्टॉप कर रहा हूँ टॉपिक को, इसको आगे नहीं बढ़ाऊँगा, इसके बारे में कभी आगे और चर्चा करूँगा। लेकिन मैं दूसरे वाले जिसकी मैं बात कर रहा हूँ मध्यम चरित्र में, जो कि दुर्गा सप्तशती का है, जिसमें कि विष्णु ग्रंथि का भेदन होता है, महिषासुर वध वाली जो जो उनकी लीला है उसमें जो वर्णन है उसके पॉइंट को समझना है। ये मेरे लिए बहुत डिफिकल्ट पॉइंट रहा। विष्णु ग्रंथि का भेदन जब होता है तो ये भेदन जरूरी इसलिए है क्योंकि यहाँ पे क्या होता है कि करुणा बहुत दिल में पैदा हो जाती है, इतनी अधिक हो जाती है कि उसको संभालना बड़ा मुश्किल हो जाता है।
अब मैं ऐसी स्थिति में पहुँच गया था कि मैं वहाँ पे अपनी जो भी एक स्थिति के आने के बाद Sadhana में कि एक दिन क्या हुआ कि मुझे जैसे ऐसा लगने लगा कि मेरे अंदर में बहुत ज़्यादा करुणा जो है बहुत दिल में आ रही है, कि इस दुनिया में बहुत दुख है, बहुत दुख है। और मैंने सोचा कि ठीक है चलो, बहुत सारे विचार आते हैं, ये भी आ गया, निकल जाएगा Sadhana बहुत ठीक है, नॉर्मल चल रही है मेरी। लेकिन तीन चार रोज़ में ऐसा होने लग गया कि इतना अधिक आने लग गया, इतना अधिक आने लग गया कि मैं बहुत ही विचलित होने लग गया। विचलित ये होने लग गया कि मैं जो हूँ कुछ कर ही नहीं पा रहा हूँ। मेरे अंदर ये तो माता ने जो भी दृष्टि डाल रखी थी, तुम कुछ कर नहीं पाओगे, तुम कुछ भी नहीं कर पाओगे, तुम केवल देख सकते हो और देखना ही है तुमको। तो अब जो मेरे कहना जो परसेप्शंस इतने ज़्यादा स्ट्रांग हो गए थे उस समय तक कि मैं किसी के पास में भी खड़ा हो जाऊँ अगर, तो मुझे खड़ा होने के एक मिनट के अंदर में समझ में बात आ जाती थी कि इस आदमी के पास क्या क्या दुख है, और उनके निराकरण भी मुझे समझ में आते थे, क्योंकि मेरा अपना जो भी अध्ययन था, मुझे साधनात्मक विधियाँ पता थी, सब पता था कि ये ये चीज़ करने से इसका ऐसा ऐसा हो सकता है, लेकिन मैं बोल नहीं सकता था, किसी से बात नहीं कर सकता था, क्योंकि ये मुझे इंटरनली मुझे जो भी प्रेरणा उत्पन्न हुई थी ये था कि तुमको शांत होकर इस चीज़ को, तूफान जो है ऐसे निकलना है। लेकिन ये बहुत ज़्यादा बढ़ रही थी, यानी कि हालत मेरी हो रही थी कि अगर मैं कुछ कर नहीं सकता तो क्या करूं। किसी के पास में भी खड़ा होने का मतलब, जैसे कि मान लीजिए कि कोई व्यक्ति ऐसा मिला मुझे जिसके पास मुझे लगा इसके पास इसमें खाने की पैसों की कमी है, कुछ भी है, तो मैं जो भी पर्स में हुआ उसको सारा का सारा उसके हाथ में रख दिया। तो ये हालत होने लग गई मेरी कि जब मुझे कोई ध्यान भी नहीं रहता था कि एकदम से मैंने निकाला, उसको दे दिया, और देने के बाद मुझे लगा कि चलो मैं जो भी कुछ कर सकता था मिनिमम वो करा, जो भी मेरी क्षमता में वो मैंने किया इसके लिए। लेकिन उसके प्रभाव इस प्रकार से मेरे पड़ने लगे कि जीवन में कि किसी भी कहीं भी कहीं भी जाऊँ मैं, जैसे मान लीजिए कहीं किसी रास्ते में जा रहा हूँ, कहीं जो भी बगल में जो भी जो कहना चाहिए एरिया पड़ रहा है जहाँ पे लोग रह रहे हैं, कोई ऐसी मान लीजिए बस्ती में गया, ऐसे लोगों के बीच में बीच से रास्ते से निकल रहा हूँ, तो मुझे उस एरिया के भी जो अनुभव थे वो समझ में लगे कि ये यहाँ पे ये गड़बड़ है, यहाँ पे ये अच्छी चीज़ नहीं है, ये चीज़ ऐसे होना चाहिए, या यहाँ पे ये दिक्कत है और यहाँ के लोग बहुत परेशान हैं। और फिर वो जितनी देर मैं उस एरिया से में रहूँगा तो मैं उनकी सारी जैसे कहना चाहिए रिसेप्शन कर रहा था उनकी सारी परेशानियों का, कर कुछ नहीं सकते थे, बड़ी बेबसी वाली बात थी। तो जो स्थिति थी मेरी अपनी ऐसी होने लग गई, ख़ासतौर पे जब मैंने अपनी जेब से सारे पैसे लोगों को बांटने शुरू कर दिए तो घर वालों को भी चिंता होने लग गई कहीं से उनको। हालांकि मैं अपने अनुभव कभी किसी से शेयर नहीं करता था, क्योंकि ये मैं जानता था ये मेरे अंदर परिवर्तन हो रहा है, सबको बताएंगे तो सब लोग जो है वो परेशान भी हो जाएंगे, समझेंगे कुछ नहीं। मुझे मालूम था कि जो अनुभव है मैं उनसे आगे निकल भी जाऊंगा।
और मैं आगे निकला भी, कैसे निकला वो भी आपको एक प्रोसेस बताता हूँ। तो इस प्रकार से बहुत ज़्यादा मेरा दिल जो है वो ऐसा होने लग गया कि मैं इतने जीवन में लोगों की परेशानी है, अपने तो अपने जीवन में तो मुझे कुछ परेशानी लगी नहीं रही थी कि जैसे मैं तो परेशान हुई नहीं। सारे लोग, इतने सारे लोग जो हैं जो भी घूम रहे हैं वो परेशान में कौन कौन है, क्या दिख रहा है। और ऐसे ही लोग भी दिखते थे जो कि परेशान दूसरों को कर रहे हैं, उनके बारे में भी मुझे पता चलता था, यानी कौन आदमी क्या कर रहा है वो भी मुझे जानकारी हो जाती थी। तो उनसे मैं मन में एक खेद सा आता था कि इनसे दूर रहो, और जो ऐसे लगते थे जिनके लिए मुझे कुछ करना चाहिए उनके लिए मैं क्या करूं, ये सब मन में बातें आती रहती थी। तो उसमें एक ही बात मुझे समझ में आई कि इससे बचा कैसे जाए। तो सबसे पहला काम जो मैंने किया कि अपने आप को क्लोज़ कर लिया, एकांत में मैं अपना एकांतवासी हो गया। और वो एकांतवासी इसलिए हो गया कि जब मिलेंगे नहीं लोगों से तो ये सब जो भी कुछ हो रहा होगा वो भी रिसेप्शन हो रहा होगा, वो क्रिया बंद होंगी। जब तक मैं साधना ठीक से ना करके इस, इस स्थिति से बाहर आगे ना जाऊँ तब तक जो है मैं कुछ फ़ायदा नहीं Sadhana में। क्योंकि ये भी एक बहुत बड़ा एक, एक कहना चाहिए कि मोक्ष प्राप्ति में एक बहुत बड़ी बाधा भी होती है। अब आप सोच रहे होंगे कैसी बड़ी बात कर रहे हैं कि इतनी Asim Karuna भी होना और मोक्ष प्राप्ति में उसका फ़ायदा होता है कि लोग कहते हैं कि समाज सेवा में कर देंगे और पता नहीं कौन कौन सी सेवाएं करेंगे, लेकिन साधनात्मक रूप दृष्टि से देखा जाए तो ये विघ्न होता है बहुत बड़ा वाला। इसीलिए इसको विष्णु ग्रंथि का भेदन के बारे में इसको माना जाता है कि इसको भेदन करना ज़रूरी होता है। तब इसके बाद मन शांत हो जाता है और फिर जैसे जैसे तूफान निकल गया। रही बात करुणा करने की, तो करुणा जो साधना होती है वैसे ही वो बहुत सारे लोगों का भला हो ही जाता है, ना भी किसी का सोचो तब भी होने लग जाता है। लेकिन इसमें क्या होता है कि यहाँ पे ये फंसाने के लिए बात हो जाती है, इतनी भयंकर वाली जो करुणा उत्पन्न हो जाती है, तो यहीं पे व्यक्ति साधना में गति छोड़ के फिर वो विभिन्न प्रकार के अपनी जो भी समाज सेवा में जाएगा या जो भी क्रियाकलाप करेगा वो वहीं पर रुक जाएगा, उसकी आध्यात्मिक उन्नति नहीं होगी। हो सकता है कि आगे किसी अच्छे लोक में उसका जन्म हो जाए, वहाँ पे थोड़ा जो भी अच्छा अच्छा जीवन उसको मिले या जो भी कुछ मिले, डिलेड हो जाएगी जन्म, उसके जो भी है मोक्ष प्राप्ति की जो चीज़ें होती हैं। ये एक साधनात्मक रूप से फैक्ट मुझे उस समय समझ में आ रहा था। ये मेरी थ्योरी पार्ट इतना स्ट्रांग था, उसकी वजह से मैं इस चीज़ को संभाले हुआ था। अगर ये मुझे जानकारी नहीं होती तो मैं संभाल भी नहीं पाता इस, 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 इस स्थिति को अपने। दूसरा, मुझे ये बात जो मेरी अपनी स्टडी थी वो भी ये भी बताती थी कि इस समय ऐसी स्थिति जब आएगी, विष्णु ग्रंथि का भेदन करने की, की ज़रूरत आएगी, तब उसमें शक्ति साधना जो है बहुत तीव्र गति से और विशेष रूप से साधनाएं करनी चाहिए। उन साधनाओं की चर्चा मैं यहाँ नहीं करूँगा। लेकिन जब शक्ति होती है, यानी शक्ति को फिर माँ, दिव्य माँ, उनको फिर मैंने फिर से जैसे शक्ति साधना तेज़ी से करी, बेसिकली उनको कॉल और, और ज़्यादा करना शुरू किया। उनकी शक्ति जब फिर हमारे मेरे शरीर में आई, जो उनके परमाणु मेरे शरीर में अब्जॉर्ब हुए, उससे जो मेरी जो कहना चाहिए चेतना जो थी, जो इसको वेग, करुणा वाले वेग को संभाल नहीं पा रही थी, उसने संभाल लिया।
ये एक शक्ति Sadhana का सबसे बड़ा एक लाभ होता है कि जो भी इस तरीके के जो सुपर नेचुरल EXPERIENCES होते हैं उनको वो संभाल लेती, चकित नहीं होने जाता व्यक्ति, या गिर नहीं पाता है, नहीं तो और कोई तरीका नहीं था। उसको करने के बाद काफ़ी मैं ठीक हो गया। और मैंने ये नहीं कि करुणा या करुणा नहीं करी, करुणा वाला जो पार्ट है वो चूँकि एक्सपीरियंस मुझे हो गया था, इसमें करुणा का मतलब क्या है और लोगों की परेशानियाँ क्या हैं, वो मेरे अनुभव में आ गया। तो वो तो गाइडिंग फोर्स के लिए काम कर ही गया वो आगे के लिए, आगे की जीवन यात्रा में। लेकिन वो हमको इस तरीके से हमारे Sadhana में वो बाधक नहीं बना। ये पॉइंट मैं बता रहा हूँ यहाँ पे Vishnu GRANTHI Bhedan, ये बड़ी सूक्ष्म बात Sadhana की बता रहा हूँ, जो कि उच्च कोटि के Sadhana हो, साधक होंगे और Sadhana का अच्छा स्तर आ गया होगा, वो इस बात को समझ जाएंगे। ये Sadhana का बहुत ही ऊंचे दर्जे के एक एक्सपीरियंस है जो कि बता रहा हूँ कि आप Vishnu GRANTHI का भेदन किस प्रकार से कर सकते हैं शक्ति Sadhana द्वारा। ये पहले और जो भी Sadhana मैं कर रहा था उनसे नहीं हो पा रहा था, दोष इत्यादि कट रहे थे, लेकिन एक विशेष रूप से इस पॉइंट से हमको आगे जाना था। जैसे हम गाड़ी चला रहे हैं, कार चला रहे हैं और हमको एकदम से तूफान आ जाए तो हमको तूफान से निकलने के लिए क्या करना पड़ेगा? हमको धीमे धीमे करते हुए गाड़ी को रोकना नहीं है और कहीं मौका मिले अच्छी स्पीड से उस तूफान वाले जो जोन है उसे बाहर चले जाना है। तूफान का भी तो कोई एरिया होगा, उससे बाहर निकल गए आगे तो शांति आ गई। ये पॉइंट को मैं बताने के लिए जो मैंने आपको ये अनुभव बताया, Divya Lila Anubhav भाग 3, Vishnu GRANTHI Bhedan, Asim Karuna और Ekantvas। Ekantvas का बाद भी मुझे उस कॉन्सेप्ट समझ में आ गया था। एकांत, मौन, शक्ति Sadhana, इन सबों कॉम्बिनेशन लेते हुए चलना है और टोटल समग्र दृष्टि से साधनाओं को देखना है, तो फिर जीवन में और आगे Sadhana में बढ़ा जा सकता है। और ये मेरे लिए टर्निंग पॉइंट था, ये एक्सपीरियंस। और उसके बाद मैंने साधनाओं में आगे गति करी। अब किसी समय आपको मैं रुद्र ग्रंथि का जो भेदन होता है वो बताऊंगा। वो, वो भी एक विशेष क्रियाएं होती है उसमें, लेकिन बीच में अभी कितना समय लगेगा मुझे, मुझे नहीं पता, क्योंकि ये सब मेरे जो मन में आता है उसी तरह से मैं ये बताता हूँ। ख़ासतौर पे कि मैं चाहता हूँ कि लोग अनुभवों से ज़्यादा अपनी साधनाओं पर ध्यान केंद्रित करें। इस अनुभव को बताने का उद्देश्य केवल ये था कि यदि इससे किसी को कुछ साधनात्मक रूप से कुछ समझ में आता है तथ्य, तो उसको निकालने का प्रयास करें। तो आशा करता हूँ कि आप सब लोगों को जानकारियाँ अच्छी लगी होंगी। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।